हेलो स्टूडेंट, आज से स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग Computer Network. इससे पहले Computer Network मैंने ऑब्जेक्टिव एक दो लेक्चर लिया हुआ था, बट यहाँ से हम लेक्चर वाइज जो है सिलेबस के हिसाब से चलेंगे। फर्स्ट यूनिट से लेकर फिफ्थ यूनिट तक पूरा मैं लेक्चर वाइज अलग अलग टॉपिक पे अलग अलग लेक्चर बनाऊंगा। तो ये हमारा पहला लेक्चर है जिसमें मैं बात करने वाला हूँ Computer Networking के इंट्रोडक्शन के बारे में। इस लेक्चर में मैं तीन चीज़ें बताऊँगा, एक Computer Network क्या है, दूसरा उसका हिस्ट्री बताऊँगा और उसका ऑब्जेक्टिव मतलब उसका उद्देश्य बताऊँगा। तो बिना लेट के चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो देखिए, Computer Network जो है वो दो शब्दों से मिलकर बना गया है, एक कंप्यूटर है, दूसरा नेटवर्क्स है। कंप्यूटर आप सबको पता है, फर्स्ट ईयर में आप सब लोगों ने अच्छे से पढ़ा हुआ है कंप्यूटर क्या है। बात करेंगे यदि नेटवर्क को, तो यदि नेटवर्क का संधि विच्छेद करें तो दो भाग में विभाजित हो जाता है, एक होता है नेट और दूसरा होता है आपका वर्क्स। तो नेट मतलब होता है आपका जाल और वर्क्स मतलब होता है उस पर काम। तो हमको क्या करना है, कंप्यूटर पर काम करना है, लेकिन यहाँ पे बात एक कंप्यूटर की नहीं होगी, एक या एक से अधिक कंप्यूटर की बात होगी। तो Computer Network कहता है कि एक या एक से अधिक कंप्यूटर को जब आप आपस में कनेक्ट कर देते हैं, ये देखिए जैसे मान लीजिए एन नंबर ऑफ कंप्यूटर है, इन सबको आपस में से जोड़ देते हैं तो वो हमारा क्या बन जाता है, Computer Network बन जाता है। तो Computer Network में जो कंप्यूटर की संख्या होती है वो कैसी होती है, एक से अधिक होती है। दूसरा बात करेंगे, जब एक से अधिक कंप्यूटर रहता है तो उनको जब आपस में जोड़ना रहता है तो जोड़ने का जो तरीका रहता है उसको माध्यम या मीडियम कहते हैं। क्या कहते हैं, माध्यम या मीडियम कहते हैं। तो दो प्रकार का जो है मीडियम होता है हमारा Computer Network के अंतर्गत, एक होता है वायर्ड, दूसरा होता है वायरलेस। तो जो वायर्ड होता है उसमें केबल का उपयोग किया जाता है, इसीलिए उसको तार सहित लिखा मैंने। वायर्ड मतलब जिसमें केबल का प्रयोग किया जाता है, जिसको हम लोग तार सहित कहते हैं, इसी को हम लोग वायर्ड भी कहते हैं या कनेक्शन ओरिएंटेड भी कहते हैं। क्या कहते हैं, कनेक्शन ओरिएंटेड भी कहते हैं। दूसरा जो माध्यम है मीडियम हमारा वो है वायरलेस है, बिना वायर का, बिना तार का, बिना केबल का, इसीलिए उसको हम लोग तार रहित कहते हैं। ठीक है क्या। तो केबल या बिना केबल का जो है कंप्यूटर को जो है आपस में जोड़ा जाता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, Computer Network कहते हैं। और ये देखिए, मैं इसका डायग्राम भी आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए कंप्यूटर, देखिए देखिए ये एक है, दो, ये तीन कंप्यूटर हैं। इन सब, ये सब जो है एक स्विच के माध्यम से एक ऐसे जुड़ा हुआ है। सबको किसी न किसी तरीके से जोड़ना था तो यहाँ पे स्विच यूज़ किया जाता है। मैं बताऊंगा स्विच क्या है, उसका अलग से एक लेक्चर बनाऊंगा मैं, कौन कौन से नेटवर्क के जो डिवाइस उपयोग किया जाता है। ये देखिए, ये जो तीन कंप्यूटर वन टू थ्री वो जो है सर्वर के माध्यम से जुड़ा हुआ है। यहाँ पे देखिए एक सिंगल प्रिंटर है और वो सर्वर से जुड़ा हुआ है। इसका मतलब ये है कि कंप्यूटर नंबर वन टू थ्री तीनों के तीनों जो है एक प्रिंटर को सर्वर की मदद से जिस किसी को भी प्रिंट निकालना हो यहाँ से डायरेक्ट प्रिंट निकाल सकता है। ठीक है क्या। और यदि आप इंटरनेट से जुड़ना चाहते हैं तो सब अलग-अलग तीनों कंप्यूटर को अलग से Computer Network से जुड़ने की आवश्यकता नहीं है। आप क्या करिए, राउटर की मदद से इंटरनेट को जो है सर्वर से कनेक्ट कर दीजिए। क्योंकि ये जो वन टू थ्री मैंने लिखा हुआ है वो सभी के सभी सर्वर से जुड़ा हुआ है, मतलब यह है कि उन तीनों को भी सर्वर की मदद से जो है इंटरनेट मिल जाएगा। तो Computer Network का क्या दूसरा नाम क्या है मैं बता देता हूँ आपको। इसको डेटा नेटवर्क भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है Computer Network को?
डेटा नेटवर्क कभी कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे डेटा का आदान प्रदान होता है, डेटा बोल सकते हैं या आप इन्फॉर्मेशन बोल सकते हैं या सूचना भी बोल सकते हैं, ठीक है। इन सभी का आदान प्रदान करने के लिए जो है Computer Network का निर्माण किया जाता है। बात करते हैं थर्ड पॉइंट की, तो हमने जैसे कि कहा कि बहुत सारे कंप्यूटर डिवाइस, तो देखिए कंप्यूटर भी होता है और कंप्यूटिंग डिवाइसेस भी होता है। देखिए कंप्यूटर बस को कनेक्ट करना ही नेटवर्क नहीं है, कंप्यूटर हो गया, प्रिंटर हो गया, सीपीयू हो गया, ठीक है, ये सभी चीज़ें हमारा कंप्यूटिंग डिवाइस के अंतर्गत आता है। तो कंप्यूटर डिवाइस और अदर कंप्यूटिंग हार्डवेयर डिवाइस को सबको जब आपस में जोड़ दिया जाता है किसी माध्यम की मदद से, कम्युनिकेशन चैनल की मदद से, जैसे मैंने देखो यहाँ पे वायर्ड और वायरलेस का आपको वर्णन किया था, यहाँ पे मैंने एक उदाहरण भी लिख दिया है। जैसे वायर्ड में आपका केबल होता है, जैसे फाइबर ऑप्टिक्स आप सबने सुना होगा, ट्विस्टेड पेयर सुना होगा, ठीक है ना, ऑप्टिकल फाइबर सुना होगा, ये सभी सभी आपका वायर के अंतर्गत आता है। बात वायरलेस की करें तो जो कॉमन आप सबने सुना होगा, मैंने वही एग्जांपल लिखा, वाईफाई आप लोगों ने सुना होगा। वैसे इंफ्रारेड भी होता है वाईफाई के लिए, इंफ्रारेड भी यूज़ करते हैं, मतलब वायरलेस के लिए इंफ्रारेड होता है, ठीक है, और आपका वाईफाई होता है, ये सभी के सभी वायरलेस के एग्जाम्पल हैं। इन सब की मदद से हम क्या करते हैं, कंप्यूटर और कंप्यूटिंग डिवाइस को आपस में हम क्या कर देते हैं, जोड़ देते हैं। और जोड़ने का मुख्य मकसद क्या रहता है हमारा, कम्युनिकेशन, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं। दूसरा, केवल सूचनाओं का आदान प्रदान करना ही नहीं मकसद रहता है, हमारा मकसद क्या रहता है, रिसोर्स मतलब जो साधन होता है, जैसे प्रिंटर को शेयर कर रहे हैं, ठीक है क्या, सीपीयू को शेयर कर रहे हैं, ये सभी के सभी हमारा क्या मुख्य मकसद क्या रहता है हमारा, इन्फॉर्मेशन का आदान प्रदान और साथ साथ जो हमारा साधन होता है, जो रिसोर्सेज होता है, जैसे कि हार्ड डिस्क लिखा है मैंने, सीपीयू लिखा है, प्रिंटर लिखा है, इन सबको क्या करते हैं आपस में एक शेयर कर देते हैं। आप लोग देखे होंगे जैसे कभी एक आध बार इंटरनेट कैफ़े गए होंगे, बहुत सारे कंप्यूटर रहते हैं लेकिन प्रिंटर एक ही रहता है। तो कंप्यूटर एक से लेकर दस तक रहे चाहे एक से लेकर बीस तक रहे, कोई भी कंप्यूटर एक से लेकर बीस तक जिस किसी को भी प्रिंट निकालना रहता है वो एक ही प्रिंटर को कमांड देता है और प्रिंट निकल जाता है। ऐसा नहीं रहता कि बीस कंप्यूटर के लिए बीस प्रिंटर हो। क्लियर है क्या? ठीक है, चलिए बात करते हैं, नेक्स्ट देख लेते हैं। इस डायग्राम का बहुत इंपॉर्टेंट जो है रोल रहता है भाई Computer Network में, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों को डायग्राम ही जो है क्या कर देता है, बिना कुछ कहे जो है अपना परिभाषा सब कुछ जो है प्रदर्शित कर देता है। तो डायग्राम को आपको विशेष तौर पर फोकस करना है। बात करते हैं नेट Computer Network के अंतर्गत कुछ और परिभाषा देख लेते हैं। कहता है कि Computer Network में जैसे हमने कहा कि कम से कम एक से तो ज़्यादा कंप्यूटर होना चाहिए, तो कितना हो सकता है, तो हो सकता है दर्जन भी हो सकता है, सैकड़ा भी हो सकता है और हज़ारों भी हो सकते हैं। और सभी को आपस में जोड़ना चाहिए। जोड़ने का तरीका भाई दोनों हो सकता है, चाहे आप केबल की मदद से जोड़ें या बिना केबल की मदद से जोड़ें, ठीक है। और इस तरीका को हम लोग क्या कहते हैं, नेटवर्किंग कहते हैं। बात करते हैं कि नेटवर्क में जितने भी कंप्यूटर आपस में जुड़े हुए रहते हैं, जैसे मैंने डायग्राम में दिखाया आपको, वो सभी के सभी कंप्यूटर को हम लोग क्या कहते हैं। अब चूँकि नेटवर्क की बात हो रही है तो हम उसको क्या कहते हैं, नोड कहते हैं। क्या कहते हैं, नोड कहते हैं। और जो Computer Network के लिए रिसोर्स उपलब्ध कराता है, रिसोर्स प्रोवाइड कराता है, उसे सर्वर कहते हैं। जैसे कि मैं आपको एक बार फिर से डायग्राम पे ले चलता हूँ। ये देखिए इस डायग्राम में जैसे सिस्टम नंबर वन टू थ्री है, तो ये सिस्टम नंबर वन टू थ्री को आप node one, node two, node three कह सकते हैं। क्योंकि बात ऐसा होता है कि जब आप जैसे मान लीजिए computer number one, computer number three को सूचना भेजेगा तो भाई कैसे पता चलेगा कि कौन पहला कौन दूसरा है। इसीलिए जितने भी नोड Computer Network में भाग लेते हैं उन सबका अपना एक आईडी होता है, जैसे ये वन है, ये टू है, थ्री ऐसे।
दूसरा चीज़ ये देखो, ये तो नोड कहला गया। अब बात करते हैं रिसोर्स कौन उपलब्ध करा रहा है, तो कर, कौन करा रहा है, सर्वर उपलब्ध करा रहा है। कैसे, चाहे कंप्यूटर वन हो, टू हो या थ्री हो, जिस किसी को प्रिंटर चाहिए हो किसकी मदद से मिलेगा, तो सर्वर की मदद से चलेगा। कंप्यूटर नंबर या नोड नंबर वन टू थ्री को यदि इंटरनेट की आवश्यकता है तो किसकी मदद से मिलेगा, तो सर्वर की मदद से मिलेगा। तो नेटवर्क में जितने भी कंप्यूटिंग डिवाइस भाग लेता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, नोड कहते हैं। और उस नेटवर्क के लिए जो संसाधन रिसोर्स उपलब्ध कराता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, सर्वर कहते हैं। बात क्लियर है क्या? बात करते हैं कि जो दुनिया का जो सबसे बड़ा नेटवर्क है उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, इंटरनेट के नाम से जानते हैं। आप सभी इंटरनेट का उपयोग कर रहे हैं। जैसे हम लोग बात करें यदि व्हाट्सअप की, फेसबुक की, तो देखते हैं आप लोग इमेज, वीडियो, कॉन्टैक्ट, सॉन्ग है नहीं, ऑडियो, वीडियो, ये सब आदान प्रदान करते हैं। उसके लिए हमको क्या चाहिए, इंटरनेट चाहिए। क्या बिना इंटरनेट की मदद से आप व्हाट्सअप यूज़ कर सकते हैं क्या? कहते ही नहीं। बिना इंटरनेट की मदद से आप जो है किसी प्रकार का सोशल नेटवर्किंग साइट है या जो एप्लीकेशन है उसका उपयोग आप नहीं कर सकते। बात कर लेते हैं थोड़ा सा हिस्ट्री की। तो जो सबसे पहला जो हमारा नेटवर्क था, Computer Network, जिसका नाम था हमारा क्या, अर्पानेट। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका नाम पूछ लिया जाता है, ऑब्जेक्टिव में इसका नाम पूछ लिया जाता है, इसका फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है। तो जो सबसे पहला Computer Network नाम था क्या था, अर्पानेट था। तो अर्पानेट का फुल फॉर्म होता है एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट एजेंसी, ठीक है। A for advance, R for research, ठीक है, P for project, A for हमारा एजेंसी, और नेट जो है उसका मतलब होता है नेटवर्क। ये देखिए मैंने थर्ड पॉइंट में इस चीज़ का वर्णन कर दिया है, advance research project agency network. कब इसकी शुरुआत हुई थी, तो 1960 से 70 के बीच में इसकी शुरुआत हुई थी। सबसे पहले इसका उपयोग जो है अमेरिका के डिफेंस में, मतलब आर्मी में इसका उपयोग किया गया था, गुप्त रूप से सूचनाओं का आदान प्रदान करने के लिए। आर्मी में क्या होता था, अपने जितने भी उनके सैनिक थे उन तक सूचना पहुंचाने के लिए जो इसका सबसे पहले उपयोग किया गया था। बट आज जो है ये बहुत बड़ा एजेंसी हो गया है, बहुत दुनिया भर के जितने भी नेट कंप्यूटर हैं वो इंटरनेट की मदद से आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक है। क्या बात कर लेते हैं इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, क्या ऐसा कारण था कि Computer Network बनाने की आवश्यकता पड़ी। तो इसका मैं आपको तीन वजह बताऊंगा जो मुख्य इसका उद्देश्य था Computer Network बनाने का। तो सबसे पहला उद्देश्य था रिसोर्स का शेयर करना। नाम से क्लियर है, रिसोर्स मतलब संसाधन को आप क्या कर दो, शेयर कर दो। जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि मान लो मेरे पास भाई ऐसे हमारे पास एन नंबर ऑफ नोड्स हैं। अब इन सबको अगर मैं कम, इन सबसे मैं यदि काम ले रहा हूँ, कोई ऑर्गेनाइजेशन है मेरा, और इन सबसे यदि मैं काम ले रहा हूँ तो क्या मैं सबको एक सिंगल सिंगल प्रिंटर दूंगा? तो देख लो भाई, आप यदि छः अगर नोड है तो छः प्रिंटर लगेगा, ठीक है। तो आप ऐसा करने से आपका क्या होगा, बजट थोड़ा बढ़ जाएगा, ठीक है। ये वो दूसरा कारण है। लेकिन यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक हम ऐसे प्रिंटर खरीद लेते हैं और प्रिंटर को सर्वर से जोड़ देते हैं, तो चाहे नोड नंबर वन हो, टू हो, थ्री हो, फोर हो, फाइव हो, सिक्स हो, जिस किसी को भी इंटर अपना प्रिंटर की आवश्यकता होगा उससे वो क्या कर लेगा, जोड़ लेगा। मतलब चाहे एक हो या दस हमारे पास नोड हो, हम एक ही प्रिंटर लेकर उसको क्या कर देते हैं, शेयरिंग में डाल देते हैं। ये एक हमारा एडवांटेज हो जाता है, ठीक है, क्या Computer Network का। उसी प्रकार से हम और क्या कर सकते हैं, देखिए इसमें मैं एक एक पॉइंट को आपको डील करते चलता हूँ कि मान लीजिए आपके पास बहुत सारे कंप्यूटर हैं तो प्रत्येक कंप्यूटर को आपको प्रिंटर है इस और आपका इस, आ, स्कैनर की आवश्यकता नहीं है, या सबके लिए अलग अलग आपको डोंगल खरीदने की आवश्यकता नहीं है। डोंगल समझते हैं ना, इंटरनेट चलाने के लिए ऐसा एक छोटा सा डिवाइस होता है डोंगल, या आजकल तो हम लोग जियो वाई वाईफाई यूज़ करते हैं तो वाईफाई के लिए तो खैर दिक्कत नहीं रहता है, बट जैसे डोंगल है या राउटर है, इन सब की आवश्यकता नहीं होती है। आप एक सर्वर से कनेक्ट कर दीजिए और आपका जो है रिसोर्स शेयर हो जाएगा, जिससे आपका जो है काम जो है बन जाएगा। ठीक है क्या? इसी के विपरीत जो है देखिए मैं आपको आगे जो सेकंड पॉइंट बताऊंगा उसको भी आप इसी इसी से कोरिलेट करके बताऊंगा ताकि आपको जो है अच्छे समझ में आ जाए। रिसोर्स शेयरिंग से हमारा क्या होता है, जितने भी उपलब्ध संसाधन रहते हैं उसका हम अधिकतम उपयोग कर सकते हैं। ठीक है क्या भाई? अब देख लीजिए एक प्रिंटर है, मान लीजिए पहला जो नोड से जुड़ा हुआ उसको काम ही नहीं है, कंप्यूटर नंबर जो तीसरा जो नोड है उसको ज़्यादा उपयोग है, तो भाई आप इसको भी इसी से जोड़ दिए रहो, जब आवश्यकता होगा ये प्रिंट कर लेगा, जब आवश्यकता होगा अपना थर्ड वाला प्रिंट कर लेगा। ठीक है क्या? तो उदाहरण के तौर पर अगर हम कंप्यूटर को नेटवर्क में नहीं जोड़ते हैं तो हमें जितने सिस्टम है उन सब के लिए अलग अलग स्कैनर, अलग अलग प्रिंटर, सब के लिए अलग अलग खरीदना पड़ेगा, जिससे हमारा बजट बिगड़ जाएगा। ठीक है क्या? दूसरा हमारा जो मुख्य उद्देश्य है वो है हमारा क्या होता है कि मान लीजिए कोई बड़ा प्रोजेक्ट है, बड़ा कोई काम मिला है, उसको आप क्या कर दो, डिस्ट्रीब्यूट कर दो। कैसे मैं बता रहा हूँ, देखिए मान लिया आपका एक हमारे जैसे कोई प्रोजेक्ट हम लोग ले रहे हैं, ठीक है, अब उस प्रोजेक्ट में बड़ा काम है, अब हमारे पास मान लीजिए पाँच कंप्यूटर है, पाँच नोड है या पाँच हमारे एम्प्लॉई हैं, तो हम क्या करते हैं, एक बड़ा सा जो काम आएगा ना उसको पाँच भाग में से बांट देते हैं और सबको एक एक भाग ऐसे एक एक काम दे देते हैं। भैया आप फर्स्ट ईयर में सेकेंड ईयर के एक सब्जेक्ट पढ़ाओ, दूसरा सब्जेक्ट पढ़ाओ, तीसरा, ऐसे जैसे होता है ना, जैसे हमारे यहाँ सेकेंड ईयर में अभी पहुँचेंगे आप लोग तो क्या होगा, एक ही टीचर को अगर हम लोग पाँचों सब्जेक्ट दे दें या छः सब्जेक्ट दे दें तो भाई कितना करेगा, लेकिन हम यदि छः टीचर रखें और सबको एक सब्जेक्ट दे दें तो काम क्या हो जाता है, डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। तो जो वर्क का जो लोड होता है उसको हम लोग क्या कर रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। ये कहलाता है हमारा जो है वर्कलोड को डिस्ट्रीब्यूट कराना। तो Computer Network में क्या होता है कि मान लीजिए कोई प्रोजेक्ट लेते हैं, कोई ऑर्गेनाइजेशन है, कोई संस्था है, यदि वो क्या करता है, कोई बड़ा प्रोजेक्ट मिलता है तो उन बड़े प्रोजेक्ट को क्या करे, वो छोटे छोटे भाग में अपने जितने भी कर्मचारी हैं और जिनके पास अलग अलग नोड है उन सबको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, जिससे वो काम कम समय में बहुत आसानी से और जल्दी से पूरा हो सकता है। ठीक है क्या? तो काम को बांटना। थर्ड और मुख्य हमारा पॉइंट है पैसे की बचत। तो पहले का पर ही निर्भर है, जैसे कि हमने कहा भाई कि मान लीजिए पाँच से छः कंप्यूटर हैं और हम पाँच से छः कंप्यूटर के लिए अलग अलग प्रिंटर लेंगे तो हमारा जो है पैसा बहुत ज़्यादा लगेगा। छः प्रिंटर खरीदोगे, एक प्रिंटर अगर चार हज़ार का तो छः छः चौबीस हज़ार लग रहा है। लेकिन यदि आप एक ही प्रिंटर खरीद लो और पूरे के पूरे छः के छः सिस्टम से आप जोड़ दो सर्वर की मदद से, तो बताइए एक ही प्रिंटर से आपका छः कंप्यूटर जुड़ा हुआ है, तो रिसोर्स का ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग भी हो जाएगा और आपके पैसे का भी बचत हो जाएगा। उसी प्रकार से मान लीजिए आपके कोई ऑर्गेनाइजेशन है उसमें आपको पाँच सिस्टम की आवश्यकता है, तो पांच अलग अलग सिस्टम को अगर आप हाई कॉन्फ़िगरेशन का खरीदते हैं कि सबका दो दो जी बी का रैम है, सब में आप जो है I three processor लगा रहे हैं, सबको अलग अलग दे रहे हैं सी पी यू, तो आप ऐसा मत करिए। आप क्या करिए, एक बड़ा बढ़िया से एक सिस्टम खरीदिए हाई कॉन्फ़िगरेशन का, उसको आप सर्वर बना दीजिए। उसके बाद आप क्या करिए, चार ऐसे कंप्यूटर खरीदिए जिसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या हो, कम कम हो, क्योंकि आपके में एक ही आपको क्या करना पड़ेगा, ऑपरेटिंग सिस्टम आप सर्वर में डालिए, बाकी सब आपका क्लाइंट बन जाएगा, मुख्य सर्वर रहेगा। तो जो है कम कॉन्फ़िगरेशन के कंप्यूटर खरीदेंगे, जिसको मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कम शक्तिशाली कंप्यूटर को आप क्या करिए, एक मुख्य कंप्यूटर जिसको हम लोग सर्वर कहते हैं उससे जोड़ दीजिए, जिससे आपका काम क्या हो जाएगा, आसानी से हो जाएगा और ऑर्गेनाइजेशन का भी पैसा बच जाएगा।
ठीक है क्या? तो ये तीन मुख्य उद्देश्य था। मैं उम्मीद करता हूँ आपको लेक्चर पसंद आया होगा। ये पहला लेक्चर था, मैंने सिर्फ इसका बेसिक बताया हुआ है, तो डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता है, क्योंकि आप लोगों को क्वेश्चन आता है, एक तो ढाई नंबर का क्वेश्चन आता है और एक आपको साढ़े सात नंबर का क्वेश्चन आता है। तो ये जो क्वेश्चन है वो आ सकता है कि Computer Networking क्या है करके ढाई नंबर का एक क्वेश्चन आ सकता है। तो आप इसको एक बार रीड कर लीजिएगा, अच्छा लगा होगा तो कमेंट करके बताइए, लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि सभी लेक्चर जो है आप तक आसानी से पहुँचते रहे। Thank you.